नकसलवाधी हमला में CRPF के जवान सहीद होते हैं पाकिस्तान और बंगला देश के बोर्डर पे इस देश की राजनीतिक पार्टिया उन्हे सहीद नहीं मानती है और सहीद का दर्जा नहीं देती है भारतिये सेना नाम सुनते ही हमारा सीना 56 इंच का हो जाता है इस देश में अनेको राजनीतिक पाटिया दावा करती है कि हमारे नेता का सीना 56 इंच का है लेकिन अगर इस देश में किसी का सीना 56 इंच का है तो वो सिर्फ और सिर्फ भारतिय सेना का है 14 फरवरी इस देश में नहीं पूरी दुनिया में वैलेंटाइन डे मनाया जाता है और अभी वैलेंटाइन विक चालू है सायद लोगों को ये भी नहीं पता है कि 14 फरवरी के ही दिन पिछले साल हमारे देश के 40 जवान साही दो गए थे फुलवामा एटेक में और हम उन जवानों को भूल चुके हैं राजनितिक पार्टिया जातिवाद में बाठ दी धर्म में बाठ दी इस देश को और यहां तक की जवानों को भी दो भाग में बाठ दी एक को सैनिक कहते हैं और एक को अर्ध सैनिक बल कहते हैं अगर सेना के जवान कहीं सहीद होते हैं तो उन्हें सहीद का दर्जा दिया जाता है लेकिन अर्ध सेनिक बल के जवान अगर कहीं सहीद होते हैं तो इस देश की राजनीतिक पाटियां उन्हें सहीद का दर्जा भी नहीं देती है CRPF के 40 जवान सहीद हुए थे नक्सलवादी हमला में CRPF के जवान सहीद होते है पाकिस्तान और बंगलादेश के बोडर पे BSF के जवान खड़ा रहता है चीन के बोडर पे ITBP के जवान खड़ा रहता है नेपाल के बोडर पे SSB के जवान खड़ा रहता है इस देश के लोग जवान तो उसे कहते हैं लेकिन इस देश की राजनितिक पाटिया उन्हें सहीद नहीं मानती है और सहीद का दर्जा नहीं देती है क्या अर्ध सैनिकबल के जवान जवान नहीं है क्या वो देश की सुरक्षा करते समय अपनी जान की बाजी आधा लगाते हैं या पूरा लगाते हैं इस देश की राजनितिक पार्टिया, इस देश के जवानों को बलतकारी कहती है, और कुछ राजनितिक पार्टिया, जब जवानों का नाम आता है, तो जैहिंद वंदे मातरम कहती है, लेकिन जो जैहिंद वंदे मातरम और भारतिय सेना जिन्दा बात कहता है, वो भी पिछले साथ साल से इस देश पर राज कर रहा है और अर्ध सैनिक बल के जवानों को सहीद का दर्जा नहीं दे रहा है हमें पैंसन नहीं दिया जाता है क्योंकि हम अर्ध सैनिक बल है हमें पैसलेटी नहीं दी जाती है यहां तक कि इस देश के लोगों को यह भी नहीं पता है कि हम जो खाना खाते हैं उसका पैसा जो है हमारे सेलरी से काट लिया जाता है हम जो ड्रेस पहनते हैं उसका भी पैसा हमारे सेलरी से काट आ जाता है क्यूं कि हम अर्ब साइनिक बल है और न्यूज चैनल पे बैट के जो है मुझे पता है 14 तारिक को बहुत से नेता पुलवामा एटेक को याद करेंगे ट्वीटर पे लेकिन एटेक के बाद उन नेताओं से मैं पूछना चाहता हूँ कि कितने ऐसे नेता हम जवानों के घर पे जाके हमारे दुख और सुक को बाटने की कोशिस किये हैं हमें पता है इस देश के लोग बहुत जल्द जो है हर चीज भूल जाते हैं हम जब सडकों पे निकलते हैं तो कोई हमें जैहिंद भी नहीं कहता है कोई हमें याद भी नहीं करता है लेकिन अगर हम सहीद हो जाते हैं तो हमारे सहादत में सोसल मीडिया पे आसुओं का सैलाब ला देते हैं सिर्फ एक दिन हमें क्यों याद करोगे यार हम अपना जीवन जो है कुर्बान कर देते हैं इस देश की रक्षा के लिए इस देश के लोगों की रक्षा के लिए लेकिन हमें लोग अपनी खुसियों में नहीं सामिल करते हैं, अपने तेहवारों में नहीं सामिल करते हैं, सिर्फ और सिर्फ सोसल मीडिया पे जाहिंद, बंदे मात्रम और भारतिय सेना जिन्दाबाद का नारा लगाते हैं कितने लोग दिवाली के दिन पे किसी जवान के घर पे जाते हैं क्या आपको पता है आप इस देश में सुरक्षित है क्यूंकि एक जवान बोडर पे देश की सुरक्षा कर रहा है कितने लोग होली के दिन एक जवान के घर पे जाते हैं टीवी चैनलों पे आप बैट जाईए तो दो धड़े में बटे हुए राजनीतिक पाटियों के लोग एक धड़ा हमें बलतकारी कहता है तो दूसरा धड़ा हमें सम्मान सिर्फ बीवी चैनल पे देता है सचा यह है कि जमीन पे वो भी धड़ा हमें सम्मान नहीं देता है पुल्वामा हमला हुआ आज तक पता नहीं चला कि हमारे जवान साहिद क्यूं हुए और हमें अर्थसाइनिक बल कहा जाता है और पाकिस्तान और बंगला देश के बोडर पे बीएसेप के जवान फ्रेंट लाइन वारियर कहा लाते हैं चीन के बोडर पे आईटी बीपी के ज करदन CRPF का होता है, तो हमें सहीद का दर्जा इस देश की राजनितिक पाटिया जाया हक्तिती है? क्या आप हमें सहीद का दर्जा देदोगे में पैसा मांगने जा रहा है या हमें भत्तना बढ़ां चाहिए और कपाषा हमें आंच कुझे मरत पर देख़ों के जाहान को द किसी भी बड़े तहवार या छोटे तहवार में हमारे परिवार वालों को समय जरूर दें क्यूंकि हम आपकी सुरच्चा के लिए बोडर पिखड़े हैं और इस देश के राजिनितिक पार्टी से सिर्फ और सिर्फ एक ही हम बिनती करना चाहते हैं हम कभी हर्ताल नहीं करते ह हम अपना मांग मनवाने के लिए कोई आंदोलन नहीं करते हैं हमें सिर्फ और सिर्फ एक ही चीच चाहिए कि हमें सहीद का दरजा दे ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ अर्थ सैनिक बल्के ज़वानों को सम्मान दिला दे के लिए मैं बना रहा हूँ उमीद है कि अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा तो राजिनितिक पार्टियों के नेताओं तक हमारी बातों को पहुचाएंगे ताकि जो है अर्ध सैनिक बलके जवानों को भी इस देश में सम्मान मिल सकें जै हिंद